दोस्तों नमस्ते, चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज फिर से free kundli चार्ट रीडिंग की एक और kundli लेके आया हूँ। उसकी रीडिंग करने से पहले इतना बता दूँ आपको, अगर अपनी kundli reading करवानी है तो आप व्हाट्सएप ड्रॉप कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर व्हाट्सएप ड्रॉप कर सकते हैं। सिलेक्टेड kundli, बार बार बोल रहा हूँ, सिलेक्टेड kundli पे ध्यान दीजिए। सिलेक्टेड kundli की रीडिंग होती है थर्टी अक्टूबर के बाद। अगर आपकी kundli सिलेक्ट हो गई तो आपकी रीडिंग हो जाएगी, आपके दो सवालों के जवाब मिल जाएंगे। आप व्हाट्सएप पे अपने डिटेल प्रोवाइड कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब करिएगा और अपने दो सवाल पूछ सकते हैं और बाकी डिटेल्स दे दीजिएगा जो मैं व्हाट्सएप पे आपको रिक्वेस्ट करूंगा देने के लिए। अगर आप ये करते हैं तो अगर आपकी kundli सिलेक्ट होती है तो तीस अक्टूबर के बाद ज़रूर आपकी रीडिंग देने की कोशिश करूँगा। बाकी जिन लोगों की रीडिंग अभी चल रही है, पंद्रह अक्टूबर की रीडिंग चल रही है, तो पंद्रह अक्टूबर में दो कुंडलियों की रीडिंग हो चुकी है। बाकियों की kundli की रीडिंग मैं कर रहा हूँ धीरे धीरे, जिनकी हो जाएगी उन लोगों की अपलोड करके उनको व्हाट्सएप पे लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, व्हाट्सएप पे लिंक आ जाएगा, ठीक है। तो ये kundli है वरुण जी की। वरुण जी की एज सेवनटीन प्लस है, सेवनटीन प्लस इनकी एज है, काफ़ी यंग है। तो कभी लगा जी कि ये kundli देख के जी कि मतलब बिना देखे ऐसा लगा जी कि इनकी मदर ने ये क्वेश्चन पूछा उनके बिहाफ से, तो मुझे लगा जी कि यार क्या ही मतलब बनता है। तो मैं ये kundli सिलेक्ट करने से पहले सोच रहा था कि यार क्या ही मतलब बनता है, सत्रह साल का लड़का है, क्या ही प्रॉब्लम हो सकती है जी कि ये kundli reading की बात हो रही है। लेकिन फिर अपने ही सवालों का जवाब धीरे धीरे कहीं ना कहीं दिख जाता है। तो सिस्टम पे एक प्रोसेस होता है कि यार यंग एज के बच्चों को या एक सिस्टम का जो एक थिंकिंग होता है, उस थिंकिंग से थोड़ा सा डिफरेंट हमेशा सोचने की मजबूर, थिंकिंग में थोड़ी सी डिफरेंस लाना पड़ता है कभी-कभी, और कभी-कभी सिस्टम भी सही होता है। तो ठीक है, इस बार जो ये kundli है इसके रिगार्डिंग ये बात करता हूँ जी कि इनकी एज बहुत कम है, सेवनटीन प्लस है, इनको मेंटल स्ट्रेस हो रहा है और मेंटल स्ट्रेस आइसोलेशन की तरफ कहीं ना कहीं लेके जा रहा है। उसका क्या रीज़न है उसके रिगार्डिंग मेरे को सवाल का जवाब हो सके क्या पता मैं दे पाऊँ, तो ये बात कर लेते हैं। वरुण जी की मदर को ये बोलूँगा जी कि इनकी एज तो आपको पता ही है, सेवनटीन प्लस है, ये काफ़ी यंग है। इनकी महादशा अभी सत्ता मंगल की चल रही है। मंगल की महादशा, मंगल आप देख सकते हैं छठे घर का मालिक, छठे घर में बैठा हुआ है, सिक्स्थ हाउस का, सिक्स्थ हाउस में बैठा हुआ है मंगल। फोकस में थोड़ी दिक्कत हुई है। तो नौ, नौ नंबर लिखा है, गुरु के घर में बैठा हुआ है, लेकिन बैठा हुआ है छठे घर में, और गुरु यहाँ पे भाग्य का कारक है और छठ आठवें घर का कारक है और तीसरे घर में बैठा हुआ है। तो यहाँ पे एक चीज़, मंगल की महादशा चल रही है, तो ये जो पर्सन है अभी मेंटल स्ट्रेस क्यों है इनको, उसकी रीज़न एक है मंगल की महादशा चल रही है, क्योंकि थोड़ा सा इंसान यहाँ पे वॉलेटाइल रहता है, परेशान रहता है। हालांकि मंगल यहाँ पे जीत जरूर दिलाता है, लेकिन हो सकता है जो भी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, जो भी लाइफ में ये अपनी ग्रोथ या करियर को लेकर सोच रहे हैं, उसमें इनको मेहनत की बहुत ज़रूरत पड़ रही है। इस कारणवश हो सकता है इनको दिक्कत हो रही हो।
दूसरी दिक्कत है के मंगल में इनकी केतु की अंतर्दशा चल रही है। अगर आप देख सकते हैं तो केतु की अंतर्दशा यहाँ पे चल रही है। केतु की अंतर्दशा 18 या 8 तारीख तक रहेगी, शायद मैंने 18 लिखी है, 18/11/2023 तक रहेगी, मतलब नवंबर के महीने तक केतु की अंतर्दशा रहेगी। उसके बाद शुक्र की अंतर्दशा लग जाएगी। केतु की अंतर्दशा पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। केतु की अंतर्दशा पे इसलिए ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ पे फोर्थ हाउस पे केतु बैठा हुआ है और 7 नंबर लिखा है, वीनस शुक्र के घर में बैठा हुआ है, शुक्र खुद दस सातवें घर में बैठा हुआ है। हेल्थ को लेके प्रॉब्लम कहीं ना कहीं ला सकता है केतु यहाँ पे। यहाँ पे केतु और मंगल की महादशा में एक इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाई दे रही है, वो है मदर या कन्वीनियंस में कमी। और अगर हम यहाँ पे मून को देखें जो एक्चुअल मदर का कारक होता है वो लग्नेश है और वो तीसरे घर में जाके बैठ गया है। तो तीसरे घर में मून जाके बैठा हुआ है, मरकरी के घर में जाके बैठा हुआ है, और जो कि ठीक है, लेकिन मरकरी के साथ मून के अच्छे रिलेशनशिप बनते नहीं हैं यहाँ पे, ठीक है। गुरु भी तीसरे घर में बैठा हुआ है, तो ये जो पर्सन है अपनी मेहनत से आगे बढ़ने में विश्वास रखता है, काफ़ी मेहनत करता है, लेकिन उसे इस मेहनत में कहीं ना कहीं डिफ़िकल्टीज हो रही है, उसे कन्वीनियंस में कहीं ना कहीं कोई डिफ़िकल्टीज हो रही है या मदर के साथ कोई रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही है। और मैं यहाँ पे ये भी बोल सक कह सकता हूँ जी कि प्रॉब्लम कहीं और से भी आ सकती है। हो सकता है कहीं ना कहीं इन ये कोई हो सक यंग लड़के हैं, यंग बच्चे हैं, रिलेशनशिप में जा सकते हैं। कभी-कभी किसी को कोई पसंद हो जाता है, हम भी स्कूल टाइम पे किसी ना किसी को पसंद करते थे, तो कहीं ना कहीं उनके जो पसंद है उनके फैमिली से कहीं ना कहीं कोई डिसरिस्पेक्ट या कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटमेंट की आ, बात आई है, और जो शायद उनकी जो रिलेशनशिप है, जो उनकी फ्रेंड है या जो उनके फ्रेंड्स हैं, उन्होंने इनको ये कन्वे किया है या उनको इस बात को लेके कहीं ना कहीं आ, परेशान किया है या इंसल्ट किया है, कुछ भी हो सकता है। तो ये कोई रीजंस हो सकते हैं, पता नहीं मैं क्या बोल रहा हूँ, I don't know, शायद मैं गलत हूँ, हर वक्त मैं सही नहीं हो सकता, तो पता नहीं, कभी-कभी मैं रीडिंग में गलत भी हो सकता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं हमेशा सही हूँ, तो पता नहीं क्या बोल रहा हूँ मैं, लेकिन शायद ये रीज़न हो सकते हैं। तो अगर कोई रीज़न और है तो मैं नहीं कह सकता, I am not confident, but मुझे जितना दिख रहा है इस रीडिंग में वहाँ शायद यही दिख रहा है जी, क्योंकि अभी एज छोटी है, मैं कहीं और अगर एज ज़्यादा होती तो मैं कहीं ना कहीं सीधा बोलता कन्वीनियंस में दिक्कत है, कहीं सुखों में दिक्कत है, और सुखों में दिक्कत कहीं ना कहीं मदर से है, और मदर इनको कोप अप नहीं कर पा रही है कहीं ना कहीं इनके बिहेवियर के साथ में, तो ये ये बोल सकता था। लेकिन इसके साथ में ये कुछ और भी बोल सकता था, लेकिन अभी एज बहुत कम है, पता नहीं शायद रिलेशनशिप और उनके उनके जो रिलेशनशिप में या फ्रेंड सर्कल है उनके पेरेंट्स लोगों ने इनको कहीं डिग्रेड किया हो, कुछ किया हो, या कहीं कोई मानहानि हुई, इंसल्ट हुई है कहीं पे, क्या पता, I don't know, ये रीजंस हो सकते हैं। तो इसका उपाय बोल देता हूँ मैं। अगर यहाँ पे अगर ये केतु ज़्यादा दिन नहीं रहेगा, शुक्र के मंगल में केतु नवंबर 18 तारीख तक ही रहेगा, तो उपाय ये कर सकते हैं, केतु का उपाय आप कर सकती हैं। मंगल की महादशा चल रही है और छठे घर में मंगल बैठा हुआ है, हालांकि मंगल तीसरे छठे घर में पावरफुल होता है, लेकिन फिर भी मंगल के उपाय करिएगा। तो मंगल के उपाय मैं ज़रूर बोलूँगा जी कि सरसों के तेल या कोई भी लाल चीज़ का डोनेशन करिए शनिवार और मंगलवार को। हनुमान चालीसा पढ़ने के इनके लिए बोलिए और हनुमान चालीसा पढ़ेंगे तो इनके लिए अच्छा रहेगा। केतु के लिए और जो नॉर्मल चीज़ें, अगर ब्लड डोनेट कर सकते हैं आप या आपका बेटा, अगर आप खुद भी करती हैं तो भी अच्छा रहेगा, अगर आपका बेटा करता है जिनका जिनकी ये kundli तो, तो बेहतरीन रहेगा। अगर ब्लड डोनेट कर सकते हैं, अभी तो एक लेकिन कम है, लेकिन अठारह हो जाएंगे कुछ दिनों में, तो अगर ब्लड डोनेट करते हैं तो मंगल की दशा अच्छी निकलेगी, जो कि थोड़ी लंबी चलेगी, पच्चीस छब्बीस तक चलेगी। तो इसके बाद शुक्र की चलेगी, उस टाइम पे ठीक रहेगा। इसके अलावा केतु का उपाय ज़रूर करिएगा, डॉग फिट करिएगा, गणेश जी की आरती करिए, गणेश जी की पूजा करने के लिए बोलिए या घर पे गणेश जी की पूजा करिए। इसके अलावा डॉग फिट करिए, केतु के असर थोड़ा अच्छा रहेगा। कोई भी ब्राउन डॉग हो या कोई भी डॉग हो उसको फीड करने की कोशिश करिए, गणेश जी की पूजा करिए और भोलेनाथ की थोड़ा सा, भोलेनाथ को थोड़ा सा फॉलो करिए। भोलेनाथ को उनको बोलिए जी कि महामृत्युंजय जग का जाप करें या भोलेनाथ का जाप करें, तो उससे थोड़ा सा केतु हो सकता है यहाँ पे। ये भी ध्यान में रखना चाहिए दसवें घर में राहु बैठा है, तो इसको ध्यान में रखते हुए मून का थोड़ा सा अच्छा रहेगा। कोई भी वाइट चीज़ का डोनेशन कर सकती हैं आप तो भी अच्छा रहेगा, मून स्ट्रांग हो जाएगा। तो ये छोटे मोटे उपाय करिएगा। तो और अगर कुछ उपाय छूट जाते हैं तो किसी से भी या कभी भी गूगल सर्च करके केतु के जो जो उपाय हों, जो प्रैक्टिकल सेंस में उपाय हों, उनको फॉलो करने की कोशिश करिएगा, तो शायद आपको मदद मिले। ज़्यादा दिन के लिए नहीं है, लेकिन केतु जब भी आपकी राशि में आएगा तब तक ये प्रॉब्लम देगा। ठीक है, नमस्ते।